हेलो स्टूडेंट्स, गुड इवनिंग। आज आप लोग का त्यागपत्र fourth semester general paper part-7 में आज पढ़ाऊंगी। ओके, सो स्टार्ट करते हैं। धन न चाहूँ मन चाहूँ, धन मैल है, मन का दर्द पीयूष है, सत्य का निवास और कहीं नहीं है। उस दर्द की साभार स्वीकृति में से उनकी ज्ञान की और सत्य की ज्योति प्रकट होगी, अन्यथा सब ज्ञान ढकोसला है और सब सत्य की पुकार अहंकार है। जो होता है उसके लिए दोष मैं किसे दूँ? विधाता को तो दोष नहीं दे सकता, क्योंकि उन तक मैं किसी प्रकार अपना धन्यवाद भी नहीं पहुंचा सकता। दोष दूं ही क्यों? अगर मेरे मन में दोष उठे बिना नहीं रहता तो उसे मैं किसी को भी क्यों दूं? स्वयं क्यों न ले लूँ? मैं जान लूँ कि चाहे कुछ भी हो, हमारा दुख विधाता का ही दुख है। पर जो जगत की कठोरता का बोझ इच्छापूर्वक अपने ऊपर उठाकर चुपचाप चले चलते हैं और फिर समय आने पर इस धरती माता से लगकर उसी उसी भांति चुपचाप सो जाते हैं, मैं उनको प्रणाम करता हूँ। मैं उनको अभागा भी कह लूँगा, पापी भी कह लूँगा, लेकिन मैं उनको प्रणाम करता हूँ। बुआ का जो अंत हुआ उस पर मैं क्या सोचूं? मैं कुछ नहीं सोचना चाहता। शायद जो कुछ जो हुआ ठीक हुआ, ठीक इसलिए कि उसे अब किसी भी उपाय से बदला नहीं जा सकता। लेकिन इतना तो सोचा ही करता हूँ कि जो प्रेम उनसे मुझे प्राप्त हुआ था वह क्या किसी की किसी भी भांति भूला जा सकता है? और क्या वह स्वयं में इतना पवित्र नहीं है कि स्वर्ग के द्वार उसके समक्ष खुल जाएं? लेकिन मैं नहीं जानता, स्वर्ग नरक मैं नहीं जानता, विधाता के विधान को मैं नहीं जानता। मैं बस इतना जानता हूँ कि मैं हृदयहीन न हो सका होता तो आज कामयाब वकील बनने के बाद जजी की कुर्सी में बैठना भी मेरे नसीब में न होता। उस रोज के बाद जब बुआ जमाल गोटे के बावजूद फूफा के साथ चली गई थी, मुँह तक मुझ तक उनसे मिलना न हुआ। नवीं क्लास में आया, मैट्रिक पार पास कर लिया, पार कर लिया। कॉलेज में दाखिल होकर आखिर आईए भी कर चुका। नई परिस्थितियां मिली, नए दोस्त मिले, निगाह फैलती गई और ज़िंदगी की ख्वाहिशें मुंह खोलकर सामने आई। बुआ की याद धीमे धीमे धीमी हो गई। पहले तो मैं मचल मचल कर उनकी खबर माता पिता से पूछता रहता। मालूम इतना ही होता रहा कि अपने ठीक हैं, मौत से हैं। मैं अपने से पूछता रह जाता था कि यह ठीक से होना, मौत से होना क्या चीज़ होती है। क्या बुआ प्रसन्न है? प्रसन्न है तो मैं इधर प्रसन्न क्यों नहीं हूँ? ऐसा मन में उठता था और बैठ जाता था। कुछ काल बाद पता लगा कि उन्होंने एक मृत कन्या को जन्म दिया है। उस जन्म देने में उनकी भी हालत मृत प्राय हो गई थी, पर जाको राखे साइयाँ, उसका मरना आसान नहीं है। सो परमात्मा की दया से बच गई। दया कहते हैं, दया कहते जी कुछ रुकता है, फिर भी अदया तो उसे कहा नहीं जाता। एक दिन ऐसा हुआ कि मैंने माँ से पूछा, माँ बुआ का कोई हाल आया है? अब की छुट्टी में मैं उनके पास जाऊंगा। सुनकर माँ फटी आंखों से मुझे देखती रह गई, बोली नहीं।
मैंने आग्रहपूर्वक कहा, बताओ, कोई बुआ का हाल नहीं आया है? माँ ने कुछ आंतरिक लापरवाह के साथ लापरवाही के साथ कहा, नहीं। मैंने कहा, आया है? बोली, नहीं आया है, नहीं आया है, मेरी जान खाए डालता है। मैंने कहा, क्या बात है, बतलाती नहीं हो? बोली, बात कर तो दिया कि बात कुछ भी नहीं है। वह अच्छी होगी और क्या, अपना पढ़ना लिखना कुछ भी नहीं, जब देखो बुआ बुआ, जा तेरी बुआ मर गई। हाँ तो खबरदार, अब बुआ की बात मुझसे की। मैं सकते में रह गया। पूछा, क्या है क्या है? कुछ नहीं, चल जा अपना सबक देख। मैं किसी भांति माँ से कुछ न पा सका, वह कुछ कहती ही नहीं थी। बाबूजी से पूछा, वह भी चुप जवाब में चुप रह गए। मैंने कहा, बाबूजी सच बताइए, बुआ मर गई? बाबूजी आँख फाड़ कर रह गए, बोले, किसने कहा? किसी ने भी कहा, आप सच सच बताइए, मर गई हैं? नहीं तो तो क्या बात है? बात कुछ नहीं है। मुद्दत बीत गई पर मैं इस रहस्य को खोल न सका। अब के अब से बुआ की चर्चा घर में निश्चित बन गई। उनका नाम आता तो सब चुप रह जाते। पिताजी की प्रकृति ही बदल गई दिखती थी। वे कुछ भीरु गंभीर हो चले थे। माँ चिड़चिड़ी होती जाती थी। बहुत दिनों बाद जो बात मैंने जानी यह यह थी कि पति ने बुआ को त्याग दिया। बुआ दुष्चरित्रा है और फूफा को मालूम है कि वह सदा से ऐसी ही है, छोड़ दिया है। इसका पूरा मतलब एकाएक समझ में नहीं आया। छोड़ कहाँ दिया है? क्या वह खुद चली गई है या किसी अलग स्थान पर उनको रख दिया गया है या उसी घर में है ही है और संबंध विच्छेद हो गया है? पता चला कि उसी शहर में एक अलग छोटे से घर में रख दिया है। कोठरी है ही, उसमें चाहे रहें जैसे खाएँ पिए। कहाँ से रहें और कहाँ से खाए पिए, कहाँ से रहें और कहीं से खाए पिए। यह भी ज्ञात हुआ कि फूफा ने तो कहा था कि मैके चले जाओ, पर बुआ इसके लिए बिल्कुल राजी न हुई। धमकाया गया, मारा पीटा गया, पर उन्हें मरना मंजूर हुआ, हमारे यहाँ आना कबूल नहीं हुआ। तब खुद फूफा जाकर उन्हें अलग घर में छोड़ आए हैं। यह सब कुछ कहानी सा मैंने सुन लिया। मेरी कल्पना आरंभ में तो उधर उत्साह के साथ बढ़ी, फिर शनै शनै उत्साह शांत हो गया और जीवन उस कहानी को स्वीकार कर सहज गति से चलने लगा। जिंदगी यह चलती जाती है, कौन किसके लिए थमता है। मरते हुए मर जाते हैं, लेकिन जिनको जीना है वे तो मुर्दों को लेकर वक्त से पहले मर नहीं सकते। गिरते के गिरने के साथ कोई गिरता है, यह तो चक्कर है, गिरता गिरे, उसे उठाने की सोचने में तुम लगे कि पिछड़े। इससे चले चलो। पर इस चला चली के चक्कर में अकस्मात मुझे और भी पता लगा। वह यह यह कि अब बुआ उस जगह नहीं है, वहाँ से अमुक मतलब नगर चली गई हैं। कोयले की दुकान करने वाला एक बनिया साथ है। वह <clears throat> अमुक नगर जहाँ हम रहते थे उससे दूर नहीं था। वह उसी के एक कोने में आ टिकी होंगी। यह बात एकदम बहुत आश्चर्यजनक और असंभव सी लगी। इसके थोड़े दिनों बाद पिताजी का देहांत हो गया। अब हम जरा संकुचित भाव से रहने लगे, क्योंकि माँ बहुत सोच विचार वाली थी, झूठी शान से बचती थी और मेरे बारे में ऊँची आशाएँ रखती थी। इस बीच मैं एफ़ ए कर चुक एफ़ ए कर कर चुका ही था, थर्ड ईयर में पढ़ता था। यूनिवर्सिटी जा रहा था कि उस नगर के स्टेशन का बोर्ड देखकर एकाएक मन में संकल्प सा उठने लगा। सोचा कि अभी तो नहीं, पर लौटते हुए अकेले में ज़रूर यहाँ उतरना होगा। मैं बुआ को ढूंढ निकालूँगा और कहूँगा, बुआ तुम यह तुम्हारा क्या हाल है, चलो यहाँ से चलो। यूनिवर्सिटी से छुट्टी होते ही घर पहुँचने के लिए माँ ने लिख भेजा था। बात यह कि मेरे ब्याह की बातचीत के सूत को उठाकर इस बार माँ उसमें पक्की गांठ दे देना चाहती थी, लेकिन लौटते हुए रास्ते के उस स्टेशन पर उतरे बिना मुझसे नहीं रहा गया और मैंने बुआ को खोज निकाला। शहर के उस मोहल्ले में जाते हुए मेरा मन दबा आता था, कहाँ बुआ, कहाँ इस गंदगी की जगह की गंदगी। वहाँ नीचे दर्जे के लोग रहते थे। भीतर गली में गहरे जाकर बुआ की कोठरी थी। बनिया बाहर एक दुकान लेकर वहाँ दिन में कोयले का व्यवसाय करता था। मैं कोठरी के द्वार पर पहले तो ठिठका, फिर हिम्मत बाँध दरवाज़ा ठेलता हुआ अंदर चला गया। वह बुआ ही थी, क्या वही है? लेकिन वही थी। एक धोती में बैठी अंगीठी पर कोयले की आँच में रोटी सेक रही थी। किसी को आते देख उन्होंने झट आंचल थोड़ा माथे के आगे खींच लिया था, लेकिन वह जब मुझे देखा तो देखती रह गई। क्या पहचाना नहीं या पहचान लिया है? मैं उस निगाह के सामने स्तब्ध होकर रह गया। उस समय मैं अपने को बहुत बहुत धिक्कारने लगा कि यहाँ क्यों आया, क्यों आया है? कुछ ऐसा भाव उस दृष्टि में था। कुछ देर बाद चुपचाप उन्होंने मुझ मुझ पर से आँख हटाकर अपनी अपने सामने की अंगीठी पर ही अंगीठी पर ही जमा ली और रोटी बनाने में लग गई थी। बुआ ही, लेकिन उनका यह क्या रूप था। देह दुबली थी, मुख पीला था, गर्भवती थी। एक धोती में अपनी सब देह ढाके बैठी थी। मुँह पर क्या इलाज की छाया छाई हुई थी। कोठरी बारह फीट वर्ग से बड़ी न होगी। बाहर थोड़ी खुली जगह थी जहाँ धोती अंगोछे सूख रहे थे। कमरे में एक और कपड़े चीने थे। उनके पास ही दो एक बक्स थे। उनके ऊपर बाँस टांग कर कुछ काम के कपड़े लटका दिए गए थे। बुआ की पीठ की तरफ़ दो एक टीन के आधे कनस्तर, दो चार हड्डियाँ हड़िया और कुछ मिट्टी के शकोरे और टीन के डब्बे थे। वहाँ पास कुछ पीतल एल्युमिनियम के बर्तन रखे थे और एक टीन की बाल्टी और पानी का घड़ा भरा रखा था। एक कोने में कोयले की बोरी आधी झुकी हुई खड़ी थी। मैं यह सब देखता रह गया। बुआ कुछ भी नहीं बोली। वह एक टक सामने अंगीठी में देखती हुई रोटी बनाने में लगी रही। मैंने कहा, मैं प्रमोद हूँ बुआ। वह नहीं बोली। मैं भी चुप हो रहा। फिर मैं बोला, मैं आ जाऊँ? अब भी उन्होंने न आँख उठाकर मुझे देखा न कुछ कहा, लेकिन मुझसे जाया नहीं गया। पैर मानो जम गए हों। मैंने हठात हल्के भाव से कहा, लो नहीं जाता, पर कुछ बैठने को दो तो मैं बैठूं बुआ। मैंने सोचा था कि अब तो बुआ बोलेगी, लेकिन वह नहीं बोली। और इतने ही में इतने ही में ही बाहर से किसी के पैरों की आहट आई और आवाज़ आई, रोटी हो गई। उसके पीछे ही पीछे एक व्यक्ति वहाँ कोठरी में आकर मुझे देखता हुआ सन खड़ा रह गया। सो, आज के लिए इतना ही। Thank you.